नमस्कार, 10 मिनट किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मोल्डेड चाकलेट। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो आइए देखें मोल्डेड चाकलेट बनाने के लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। मोल्डेड चाकलेट बनाने के लिए मिल्क कंपाउंड रॉ चॉकलेट लिए है हमने। इसके हम छोटे छोटे टुकड़े करेंगे इस तरह से। इससे हमें मेल्ट करने में बड़ी आसानी रहेगी। इस तरह से कर लेंगे हम, देखिए इस तरह से टुकड़े करके और हम इसमें डाल देंगे बाउल में। अब हम इसको मेल्ट करेंगे। आप इसे दो तरह से मेल्ट कर सकते हैं, एक डबल बॉयलर करके और एक माइक्रोवेव में। आज हम डबल बॉयलर करके इसे मेल्ट करेंगे। अब हमने गैस जला के इसमें 300 ml पानी डाल दिया है। इसमें ये बाउल रख देंगे। हमको इसमें मेल्ट करना है। हमारी चॉकलेट मेल्ट होने लग गई है। हमारी चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम इस बाउल को बाहर निकाल लेंगे। अब हम इस तरह का एक मोल्ड लेंगे, इसको इधर रखेंगे। एक छोटी चम्मच लेंगे इस तरह और इससे मोल्ड में चॉकलेट डालेंगे। आधी आधी चॉकलेट भरेंगे इसमें। अब हम एक एक हेज़लनट रखेंगे। हेज़लनट रखने के बाद थोड़ा सा कवर करेंगे इसको। इस तरह से इसको कवर करेंगे। इसी तरह से अब हम दूसरे भी भर लेंगे। अगर इस तरह की छोटी चम्मच मिल जाती है तो आप छोटी चम्मच प्रीफर करें। ये देखिए बिल्कुल नाप की है इसके। आधा आधा भरेंगे पहले। अब हम इसमें पिस्ता रखेंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट रख सकते हैं जो आपके बच्चे पसंद करते हो। हम कई तरह की बना देंगे। ये हेज़लनट की बनाई है, ये पिस्ता की बना रहे हैं। अब ऊपर से हम इसमें थोड़ा थोड़ा और डालेंगे। तो बीच में जो ड्राई फ्रूट भरे हुए मिलते हैं ये बहुत टेस्टी लगते हैं।
इसी तरह से हम ये भी भर लेंगे। आधा आधा ही भरना है हमको। हमने आधी आधी चॉकलेट भर दी है। एक में हेज़लनट है, एक में पिस्ता है। अब इसमें हम बादाम रखेंगे। ये देखिए, इस तरह से दो दो टुकड़े कर लिए हैं बादाम के। ये एक एक टुकड़ा इसमें रखेंगे। ये देखिए, हमने काजू ले लिए हैं। एक लाइन में हम काजू रख देंगे। ये देखिए, आप दो दो टुकड़े भी रख सकते हैं इसमें। ये पैक हो जाएंगे बिल्कुल। हमने एक प्लास्टिक का बैग लिया है, इसमें न्यूट्रेला भर लिया है। लास्ट वाली लाइन में हम थोड़ा थोड़ा न्यूट्रेला डालेंगे। जब चॉकलेट खोलो और ये लिक्विड निकलता है तो बच्चे बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए, अब हम चॉकलेट से इसको फिल करेंगे। ऊपर से चॉकलेट डालेंगे इसमें। ऐसे ही हम ये सारे फिल कर देंगे। न्यूट्रेला के ऊपर भी चॉकलेट डाल देंगे। हम ये सारे चॉकलेट से फिल कर देंगे। लीजिए, मेल्टेड चाकलेट मोल्ड में भर गई है। अब हम इसको इस तरह से उठा के थोड़ा सा टैप करेंगे। अब हम 20 मिनट के लिए इसको फ्रीजर में रख देते हैं। 20 मिनट में ही बिल्कुल सेट हो जाएगी। फ्रीजर में चॉकलेट को रखे हुए 20 मिनट हो गए हैं। देखिए, अब हमने मोल्ड बाहर निकाल लिया है, अच्छे से जम गई है। अब हम इसको इस तरह से डीमोल्ड करेंगे चॉकलेट को। ये देखिए, अब हम इसको इस तरह से डीमोल्ड कर लेंगे। ये वाली भी ऐसे ही डीमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, सिलिकॉन के मोल्ड से डीमोल्ड करना बहुत आसान रहता है।
लीजिए, हमारी चॉकलेट डीमोल्ड हो गई है। देखिए कितनी अच्छी चॉकलेट बनके तैयार हुई है। अब हम इस तरह का एक पेपर लेंगे, इसमें से एक एक पेपर ऐसे निकालेंगे, चॉकलेट को इसमें रखेंगे और इसको बंद कर देंगे ऐसे। ये देखिए, ये वाली चॉकलेट भी ऐसे ही पैक कर लेंगे। हम पेपर उठाएंगे एक, ऐसे इसको रखेंगे, चॉकलेट इसमें रखेंगे और धीरे से इसको इस तरह से रैप कर देंगे। ये लीजिए, ये हमारी चॉकलेट बनके तैयार हो गई है। ऐसे ही हम ये भी बना लेंगे। तो आपने देखा मोल्डेड चाकलेट बनाना कितना आसान है। अब हम इसको थोड़ा सा कट करके देखते हैं। ये देखिए, हेज़लनट वाली कितनी अच्छी चॉकलेट बनी है। तो आप भी बनाइए, खाइए और खिलाइए और कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए कि आपको हमारी ये चॉकलेट कैसी लगी। मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखना। Bye bye.